हेलो दोस्तों, मैं विजय आपका exam tips में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं vanrakshak और jail prahari की तैयारी कम समय में कैसे करें। दोस्तों आपको पता ही है कि आने वाली जो परीक्षा है मध्य प्रदेश में है वह है vanrakshak और jail prahari. जैसे ही पटवारी की परीक्षा खत्म होगी और vanrakshak व jail prahari की परीक्षाएं स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। तो आइए हम इस वीडियो में क्या-क्या देखने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि एग्जाम डेट इसकी 11 मई से प्रारंभ हो गई है, होगी दोस्तों। 11 मई जैसे ही पटवारी की परीक्षाएं खत्म होती है उसके कुछ दिन बाद 11 मई से इसका प्रारंभ होगा। अगर आप अभी से भी तैयारी करते हैं तो मिनिमम आपके पास एक महीने का समय है जिसमें आप अच्छे से प्रैक्टिस करके अच्छे से स्कोर इसमें कर सकते हैं। क्योंकि अब दोस्तों आपको पटवारी और आबकारी की परीक्षाओं का पैटर्न देखने के बाद आप पता चल गया है कि किस तरीके से प्रश्न यहाँ पे पूछे जाएंगे। आइए मैं एग्जाम जो सब्जेक्ट है उन पे भी बात करूंगा एक एक करके, तो आप बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसका सिलेबस। दोस्तों सिलेबस बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है। इसके सिलेबस में है दोस्तों maths, science, general knowledge, Hindi and English, ये पांच सब्जेक्ट हैं दोस्तों। पांच सब्जेक्ट है दोस्तों। इसमें पटवारी जैसा मैनेजमेंट और अपना कंप्यूटर नहीं पूछा जाएगा। पांच सब्जेक्ट है और रीजनिंग भी नहीं पूछी जाएगी दोस्तों। इसमें मैं आपको बता दूं सिर्फ पांच सब्जेक्ट पे आपको ध्यान देना है। पांच सब्जेक्ट बहुत ही सरल सब्जेक्ट हैं कुछ तो दोस्तों। इसमें जीके हो गया, हिंदी हो गया, साइंस, मैथ्स और इंग्लिश, पांचों सब्जेक्ट इतने कोई डिफिकल्ट नहीं है। सिर्फ इंग्लिश की हम बात करें क्योंकि मध्य प्रदेश के बच्चे इंग्लिश थोड़ा सा वीक होता है। बाकी पांचों सब्जेक्ट ऐसे हैं जो बाकी जो बचे चार सब्जेक्ट वो आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं दोस्तों। आपको मैं बता दूं दोस्तों इसका जो vanrakshak और jail prahari की जो एग्जाम है, एक जेल उप अधीक्षक की अलग एग्जाम है, वो ग्रेजुएशन बेस पे है, पर ये टेंथ बेस पे है दोस्तों। इसका जो लेवल ऑफ एग्जाम रहेगा वो क्लास टेंथ का रहेगा दोस्तों। अब बात करते हैं अब एक महीने में हम इसकी तैयारी कैसे करेंगे दोस्तों। यह बहुत ही बड़ा सवाल है कि अब कम समय में हम vanrakshak और jail prahari की तैयारी कैसे करें, क्योंकि दोस्तों इसमें कंपटीशन बहुत कम है। जिस प्रकार से पटवारी में फॉर्म भरे गए थे इस प्रकार इसमें नहीं फॉर्म भरे गए हैं और जो बच्चों को इस बारे में पता पता भी कम है और जो संस्थान है वो इस एग्ज़ाम पे इतना ध्यान दे भी नहीं रहे हैं, क्योंकि अभी पटवारी चल रही है, पटवारी पटवारी में सब लगे हुए हैं। पर यह एग्ज़ाम एक छुपी हुई एग्ज़ाम है दोस्तों जो आपको सिलेक्शन आसानी से दिला सकती है। पोस्ट भी अच्छी है इसमें दोस्तों, सत्रह सौ पद कुछ vanrakshak के हैं और कुछ दो सौ ढाई सौ पद jail prahari के भी हैं दोस्तों। तो आप इसमें अच्छे से एक सिलेक्शन लेके अपनी तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। सिलेक्शन लीजिए आप, बढ़िया से आपको इसमें अच्छी जॉब मिलेगी दोस्तों। बात करते हैं हम सब्जेक्ट की दोस्तों। सबसे पहला सब्जेक्ट आता है मैथ्स। मैं मैथ्स और साइंस का थोड़ा सा दोस्तों थोड़ा सा डीप में जाऊंगा, क्योंकि ये ऐसे सब्जेक्ट हैं दोस्तों जो बच्चों का स्कोर खराब करने की कोशिश करेंगे। अभी भी आप देख सकते हैं पटवारी में भी मैथ्स ने किस प्रकार स्कोर बच्चों का खराब किया और टफ क्वेश्चंस वहां से पूछे गए थे दोस्तों। तो मैथ्स में सबसे पहले प्रैक्टिस करें जितनी हो सके, मॉक टेस्ट लगाएं और एक बार सिलेबस पूरा कर ले दोस्तों, क्योंकि जो पेपर हैं वो शिफ्ट में बनते हैं। तो हर सब्जेक्ट का हर टॉपिक आपको बेसिक तो उसका कम से कम आना ही चाहिए ताकि आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँ। तो सिलेबस पूरा कर ले दोस्तों मैथ्स का भी एक बार आप, ताकि ये रहे कि सिर्फ अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं तो आपको कुछ ऐसा टॉपिक ना रह जाए कि आपकी शिफ्ट में वही क्वेश्चन टॉपिक आ गया जो आपने नहीं पढ़ा था, जो चैप्टर आपने। परंतु इसलिए हमें सिलेबस को पूरा कर लेना चाहिए। और मैं आपको बता दूं अगली बात, अर्थमेटिक अच्छे से कर ले, क्योंकि अर्थमेटिक का पोर्शन ज़्यादा रहता है एज कंपेयर टू एडवांस। और आपको एक और टिप्स जो मैथ्स को अच्छा कर सकती है, आपके जो अभी आबकारी की परीक्षा हुई थी उसके प्रश्न दोस्तों हल करें, वो आसानी से अवेलेबल है, उसके आंसर की भी आ गई है। आप थोड़ा सा सर्च करेंगे तो आबकारी के प्रश्न भी आपको मिल जाएंगे। पटवारी के अभी हालांकि नहीं मिलेंगे, परंतु जो आबकारी का लेवल रहेगा, क्योंकि दोस्तों आबकारी का भी जो लेवल था वो टेंथ ट्वेल्थ बेस पे था और पटवारी अपनी ग्रेजुएशन बेस पे थी, इसलिए पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ उन्होंने रखा। परंतु vanrakshak और jail prahari दसवीं कक्षा के स्तर पर उन्होंने पेपर जो कराना है। तो आबकारी के प्रश्न हल करें दोस्तों, इजीली अवेलेबल है, आंसर की भी इसकी आ गई है, और तो आप इनका प्रश्न मैथ्स के उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हल करें। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की मैं बात करूं दोस्तों, मैं ग्यारह चैप्टर्स इंपॉर्टेंट बता रहा हूं मैथ्स में। इनके अलावा भी और चैप्टर हैं दोस्तों, जैसे ट्रिग्नोमेट्री हो गया, हाइट एंड डिस्टेंस हो गया, ज्योमेट्री हो गया, परंतु यहाँ से एक या दो क्वेश्चन पूछने की प्रोबेबिलिटी रहती है। परंतु ये जो चैप्टर मैंने बताए हैं ये वही चैप्टर बताए हैं जो मिनिमम दो क्वेश्चन तो आपकी एग्जाम में आते ही हैं और मैक्सिमम तो तीन चार भी चले जाते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर हमारा रेशो एंड प्रपोर्शन, जिसमें एज भी आ जाता है और पार्टनरशिप भी आ जाती है, मतलब अनुपात और समानुपात, आयु और पार्टनरशिप, ये तीनों मतलब इंटरलिंक चैप्टर है दोस्तों। आप एक चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको तीनों चैप्टर एक साथ आप आसानी से कर सकते हैं। सेकंड चैप्टर है परसेंटेज दोस्तों। परसेंटेज तो हर परीक्षा में दोस्तों दो या तीन क्वेश्चंस आते ही आते हैं। फिर उससे अगला जो रिलेटेड चैप्टर आता है प्रॉफिट एंड लॉस, फिर उससे अगला है simple interest, compound interest, profit and loss, simple interest, compound interest, दो, दोनों दोस्तों एक जैसे ही चैप्टर है और हर परीक्षा में यहाँ से प्रॉफिट एंड लॉस के भी दो क्वेश्चन होते हैं, एक एसआई से होता है, एक सीआई से भी होता है दोस्तों। तो ये आप इन पे ध्यान दीजिए, अर्थमेटिक में ये ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आप कर सकते हैं। फिर speed, time and distance, train हो गया, बोट एंड स्ट्रीम, ये तीनों इंटरलिंक्स चैप्टर हैं दोस्तों, इनको आप अच्छे से करिए, एक चैप्टर पढ़िए, सारे के सारे आपके जो चैप्टर है वो कवर हो जाएंगे। Time and work, pipe and system दोस्तों दोनों एक जैसे है कि उसमें कार्य आ जाता है और इसमें नल और इस टंकी का कंसेप्ट आ जाता है। बाकी जो हल करने का तरीका रहता है दोस्तों वो दोनों सेम होता है। एमडीएच आपने पढ़ा ही होगा, एमडीएच मसाले वाले क्वेश्चन जिसमें मेन, डे, होम ये आवर्स दे दिए जाते हैं आपको, और कित कि इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं दोस्तों इसमें कि पांच आदमी दो घंटे में दो दिन प्रतिदिन काम करते हैं तो दस आदमी दो घंटे काम करते हुए कितने दिन में इस काम को कंप्लीट करेंगे। एवरेज से भी क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, एवरेज अच्छा चैप्टर है जो हर एग्जाम में इसके vyapam की दो क्वेश्चन इसके आते ही हैं। एलसीएम एचसीएफ से आते हैं तो सिंप्लीफिकेशन पटवारी में बहुत पूछा जा रहा है, दो तीन क्वेश्चन इसके पटवारी में आए हैं। मेंसुरेशन दोस्तों मैंने इसलिए रखा है, ये चैप्टर एडवांस का है परंतु इजी चैप्टर है। आप टू डी और थ्री डी के फॉर्मूले याद करिए, इन फॉर्मूले के बेसिस पे ही आपके क्वेश्चन आते हैं। एक बार आपने फॉर्मूले रट लिए तो आपका क्वेश्चन इसमें से गलत जाने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो दोस्तों ये है मैथ्स के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, इनको आप अच्छे से करिए। मैंने बताए हैं ग्यारह चैप्टर पर, इनके अलावा भी क्वेश्चंस आते हैं। मैंने वही चैप्टर आपको बताए हैं जो दो या तीन क्वेश्चंस कैरी करते हैं एग्जाम में। बाकी एक ट्रिग्नोमेट्री से भी आता है दोस्तों, एक हाइट एंड डिस्टेंस से भी आता है, एक अलजेब्रा से भी आता है, एक नंबर सिस्टम से भी आता है, परंतु ये जो चैप्टर्स हैं इनमें दो क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं साइंस दोस्तों, आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों विषय ही पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि पता नहीं आपकी शिफ्ट में किस सब्जेक्ट का वेटेज ज़्यादा हो जाए। किसी शिफ्ट में केमिस्ट्री ज़्यादा पूछ लिया जाता है, किसी में बायो ज़्यादा पूछ लिया जाता है। तो ये है दोस्तों। और आबकारी में भी मैं इसमें भी बोलना चाहूँगा, आबकारी के प्रश्न हल करें क्योंकि उसमें भी साइंस आया था और वही लेवल रहने वाला है दोस्तों आप एग्जाम्स का। फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की बात करूँ दोस्तों, इकाई एवं मापन जिसे हम यूनिट्स एंड मेजरमेंट बोलते हैं। पटवारी की परीक्षाओं में हर शिफ्ट में कम से कम दोस्तों एक किसी इकाई पूछी है दोस्तों, जैसे न्यूटन किसकी इकाई है, पास्कल किसकी इकाई है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, ऐसे क्वेश्चंस आए हैं दोस्तों यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स। मोशन, गति, न्यूटन्स के लॉ यहाँ पे पूछे जाते हैं, त्वरण, वेग, इससे प्रश्न आते हैं, गुरुत्वाकर्षण से प्रश्न थे दोस्तों, ध्वनि, लाइट और हीट एंड टेम्परेचर, ये पांच छह चैप्टर दोस्तों ऐसे हैं जो वे साइंस के फिजिक्स वाले पोर्शन से यहाँ पे क्वेश्चंस बनने की संभावना थोड़ी ज़्यादा होती है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो इलेक्ट्रिसिटी से भी क्वेश्चन आते हैं। वैसे तो फिजिक्स का पूरा सिलेबस रहता है, परंतु ये मैंने चार पांच चैप्टर ऐसे बताए हैं जो ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों। अब केमिस्ट्री की बात कर ले दोस्तों, केमिस्ट्री में आपको एटम एंड पीरियोडिक टेबल पढ़ लीजिए दोस्तों, परमाणु एंड आवर्त सारणी, इससे तीन क्वेश्चन आराम से बनते हैं। आपसे आवर्त सारणी से रिलेटेड कोई कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी का सिंबल पूछा जा सकता है कि गोल्ड का सिंबल्स क्या होता है, ए जी, ए यू या जी, इस प्रकार से धातु अधातु से क्वेश्चंस आए हैं दोस्तों। पदार्थ की अवस्था की बात करें अपन तो सॉलिड लिक्विड गैस मतलब ठोस द्रव गैस जो होती है उससे क्वेश्चंस बने हैं। उनकी चेंज करने से रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन से भी क्वेश्चन आए हैं। Chemical compound, important chemical compound पढ़े दोस्तों, बेकिंग सोडा, धावन सोडा और जिप्सम, ये सब इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ से इनके फॉर्मूले भी पूछे जाते हैं और इनके यूज़ भी पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों बायोलॉजी। बायोलॉजी में दोस्तों मानव शरीर पढ़ लीजिए आप पूरा, जिसमें आपका पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र हो गया, और अपना न्यूरो तंत्र जिसका हम नर्वस सिस्टम कहते हैं, वो ये सारे पढ़ लीजिए आप, तो मानव शरीर कंप्लीट हो जाएगा। और पटवारी में दोस्तों यहाँ तक क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है। इस बेसिक भी क्वेश्चन आते हैं कभी-कभी, कभी-कभी हाई लेवल भी आते हैं। इसके अलावा पादप जगत की बात कर लीजिए तो arthropoda, reptiles and animals kingdom, पादप किंगडम, ये सब आप जो है ये पढ़ लीजिए, ताकि यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। आपको एक डायग्राम दे दिया जाता है, पूछा जाता है कि ये किस जगत से आता है। कोशिका के बारे में पढ़ लीजिए दोस्तों, कोशिका से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो बायोलॉजी में ये दो तीन चैप्टर है जो इंपॉर्टेंट है, जो 50 से 60% सिलेबस आपका कर लेते हैं कवर दोस्तों। इसके आगे बात करें दोस्तों जीके में आपको टिप्स मैंने बोला था कि साइंस और मैथ्स हैं दोस्तों जो बच्चों का स्कोर ख़राब करेंगे, तो उसके बारे में मैंने डिटेल बता दी है। अब जीके की बात कर लेते हैं। जीके में दोस्तों mp gk के भरोसे ना रहे सिर्फ, क्योंकि पटवारी की किसी किसी शिफ्ट में एक भी क्वेश्चन नहीं आया है, आबकारी की परीक्षाओं में भी एक भी क्वेश्चन नहीं आया है। परंतु ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल भी ना पढ़े, थोड़ा बहुत पढ़ के जरूर जाएँ, mp gk के बेसिक्स ज़रूर पढ़ें, पर सिर्फ mp gk के भरोसे ना रहे, current affairs पे भी ध्यान दें और हर विषय का थोड़ा थोड़ा बेसिक जरूर पढ़े। जैसे पॉलिटी में इंपॉर्टेंट अनुच्छेद पूछे जाते हैं, ज्योग्राफी में से भी कोई नदियाँ वगैरह पूछी जा सकती है, तो हर सब्जेक्ट का थोड़ा थोड़ा बेसिक्स जरूर पढ़ें। सिर्फ mp gk के भरोसे ना रहे कि एमपी के एग्जाम्स है तो mp gk ही आएगा। आगे बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश। इंग्लिश में आप देख सकते हैं पटवारी में जो पूछा जा रहा है P P R S, direct indirect speech, active and passive, similar opposite जैसे एंटोनिम सिनोनिम्स हो गया, इडियम एंड फ्रेजेस, ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है दोस्तों, ये अपना इंग्लिश का 80 से 90% एरिया कवर कर रहे हैं दोस्तों। इसके अलावा बात करूँ दोस्तों हिंदी की, हिंदी बहुत ईजी सब्जेक्ट है। इसमें संधि, समास, वर्णमाला, रस, छंद, अलंकार, इन सब टॉपिक से, वाक्य वगैरह से, शुद्ध अशुद्ध वाक्य और वाच्य से कारक, ये जो चैप्टर्स है दोस्तों यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। तो हिंदी इतना बड़ा टास्क नहीं, हर कोई कर लेता है। और यही है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया है कि आप सारे ये जो है आप करिए अच्छे से बढ़िया से। और बाकी thank you, subscribe the channel करिएगा हमारा, और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।